नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राकेश और आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे सामाजिक विज्ञान कक्षा दस, जिसका अध्याय तीन है, जिसका नाम है जल संसाधन। इस पाठ से वस्तुनिष्ठ पूछे जाएंगे और एक अंक का वस्तुनिष्ठ ही पूछा जाएगा। सबसे पहले हम पढ़ेंगे वस्तुनिष्ठ, जो इस प्रकार से हैं। प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पालर पानी, पालर पानी कहा जाता है। का है भूमि जल, खा है वर्षा जल, गा है समुद्री जल और घा है नाले का पानी। तो इसका सही उत्तर है का, भूमिगत जल। भूमिगत जल को पालर पानी कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस नदी पर बहुउद्देशीय नदी परियोजना नहीं है? का है चंबल, खा है महानदी, गा है नर्मदा और घा है यमुना। तो इसका सही उत्तर घा है यमुना। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है? का है नर्मदा नदी, खा है दामोदर नदी, गा है रिहंद नदी और घा है चंबल नदी। तो इसका सही उत्तर है नर्मदा नदी। क्या है? नर्मदा नदी। सरदार सरोवर बांध नर्मदा सॉरी नर्मदा नदी पर बनाया गया है। जल संरक्षण से संबंधित खादीन एवं जोहद किस राज्य से संबंधित है? का है राजस्थान, खा है हिमाचल प्रदेश, गा है मध्य प्रदेश, घा है उत्तर प्रदेश। तो इसका सही उत्तर है का, राजस्थान। बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? का है दामोदर नदी, खा है नर्मदा नदी, गा है ताप्ती नदी और घा है महानदी। तो इसका सही उत्तर है का, दामोदर नदी। दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है।
भोपाल झील का निर्माण किस सदी में हुआ? का है सातवीं सदी, खा है नौवीं सदी, गा है ग्यारहवीं सदी, घा है तेरहवीं सदी। तो इसका सही उत्तर है गा, ग्यारहवीं सदी। भोपाल झील का निर्माण ग्यारहवीं सदी में हुआ था। श्रृंगबेरा इलाहाबाद में जल संरक्षण हेतु एक उत्कृष्ट जल संग्रहण तंत्र किस नदी में बनाया गया है? का है गंगा नदी, खा है यमुना नदी, गा है कावेरी नदी, घा है नर्मदा नदी। तो इसका सही उत्तर है का, गंगा नदी। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में लोग सिंचाई के लिए गुल तथा सॉरी गुल अथवा कुल का निर्माण करते हैं? निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में लोग सिंचाई के लिए गुल अथवा कुल का निर्माण करते थे? का है उत्तरी मैदान, खा है पश्चिमी हिमालय, गा है तटीय क्षेत्र, घा है पूर्वी हिमालय। तो इसका सही उत्तर है खा, पश्चिमी हिमालय। पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में लोग सिंचाई के लिए गुल अथवा कुल का निर्माण करते थे। भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय योजनाओं का निर्माण किस नदी पर हुआ है? का है सतलुज, खा है तुंगभद्रा, गा है दामोदर, घा है महानदी। तो इसका सही उत्तर है का, सतलुज। सतलुज नदी पर भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय योजनाओं का निर्माण हुआ। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? का है सतलुज, खा है महानदी, गा है नर्मदा और घा है कृष्णा। तो इसका सही उत्तर है खा, महानदी। हीराकुंड बांध महानदी नदी पर बना है।
टिहरी बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? का है गंगा, खा है यमुना, गा है भागीरथी, घा है सतलुज। तो इसका सही उत्तर है भागीरथी, अर्थात गा वाला सही उत्तर है। टिहरी बांध का निर्माण भागीरथी नदी पर हुआ है। किसने गर्व से बांधों को आधुनिक भारत के मंदिर कहा था? का है महात्मा गांधी, खा है जवाहरलाल नेहरू, गा है इंदिरा गांधी, घा है डॉक्टर अब्दुल कलाम। तो इसका सही उत्तर है खा, जवाहरलाल नेहरू। प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है, इंदिरा गांधी नहर मुख्य रूप से राजस्थान राज्य को जीवन प्रदान करती है। इंदिरा गांधी नहर मुख्य रूप से राजस्थान राज्य को जीवन प्रदान करती है। सरदार सरोवर बांध गुजरात राज्य में है। सरदार सरोवर बांध गुजरात राज्य में है। क्या हम कह सकते हैं कि गुजरात राज्य में सरदार सरोवर बांध है। मेघालय में नदियों व झरनों के जल को बांस द्वारा बने पाइपों से उपयोग किया जाता है। मेघालय में नदियों व झरनों के जल को बांस द्वारा बने पाइपों से उपयोग किया जाता है। बांधों को बहुउद्देशीय परियोजना भी कहा जाता है। बांधों को बहुउद्देशीय परियोजना भी कहा जाता है। हौज घास सॉरी हौज खास का निर्माण इल्तुतमिश ने करवाया था। या हम कह सकते हैं कि इल्तुतमिश ने हौज खास का निर्माण करवाया था।
प्राचीन काल में बृहत स्तर पर बाँध और सिंचाई सिंचाई, बाँध और सिंचाई तंत्रों का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था। धरातल का तीन चौथाई भाग जल से ढका है। या हम कह सकते हैं कि तीन चौथाई धरातल का भाग जल से ढका है। जल दुर्लभता जल की कमी है। जल दुर्लभता जल की कमी है। कई योजनाओं को एक साथ बनाना बहुउद्देशीय परियोजनाएँ कहलाती हैं। कई योजनाओं को एक साथ बनाना बहुउद्देशीय परियोजनाएँ कहलाती हैं। भारत के दो राज्य राजस्थान और गुजरात हैं, जहाँ जल की कमी रहती है। इजराइल में प्रतिवर्ष पच्चीस सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा होती है। विश्व की सर्वाधिक वर्षा मौसिनराम में होती है। विश्व की सर्वाधिक वर्षा मौसिनराम में होती है। तमिलनाडु राज्य ने घर की छत से वर्षा जल संग्रहण आवश्यक कर दिया है। तमिलनाडु राज्य ने घर की छत से वर्षा जल संग्रहण आवश्यक कर दिया है। जल नवीकरण योग्य संसाधन है। जल नवीकरण योग्य संसाधन है। प्रश्न है, सत्य असत्य का चयन कीजिए। सिंचित कृषि में जल का सर्वाधिक उपयोग होता है, तो यह सत्य है। छत वर्षा जल संग्रहण तकनीक टांका का संबंध कर्नाटक राज्य से है, तो उत्तर है असत्य।